Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। sukanya samriddhi yojana की जो ब्याज दर हैं उन्हें बढ़ाया गया है और अब अगर आप एक हज़ार रुपये महीना जमा करते हैं तो आपको जो चौदह साल में पैसा मिलेगा वह पैसा अब आपको पहले से ज़्यादा मिलने वाला है। जी हाँ साथियों, अगर आप 2023 में sukanya samriddhi yojana में अपनी बेटी का खाता खुलवाते हैं तो जो सरकार की तरफ से ब्याज दर बढ़ाई गई है उस हिसाब से आपको एक हज़ार रुपये महीना जमा करने पर कितना पैसा मिलेगा, हम आपको इस वीडियो में यही जानकारी देंगे। तो वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा। हाल ही में पोस्ट ऑफिस की तमाम स्मॉल सेविंग स्कीम की ब्याज दरों में बदलाव किया गया है। ऐसे में sukanya samriddhi yojana का भी ब्याज बढ़ा दिया गया है। अब इस स्कीम पर सात पॉइंट छः फीसदी की ब्याज आठ फीसदी के हिसाब से मिलेगा। जो पोस्ट ऑफिस की छोटी स्कीम है उनमें से एक स्कीम sukanya samriddhi yojana है और इस स्कीम में पहले सात पॉइंट छः फीसदी ब्याज मिलता था और अब इसे बढ़ा करके आठ फीसदी कर दिया है। निवेश से कहीं ज़्यादा मिलेगा आपको ब्याज। नियम के हिसाब से sukanya samriddhi yojana स्कीम में पंद्रह सालों तक निवेश करना होता है और इक्कीस साल में यह स्कीम मैच्योर होती है। अगर आप इसमें एक हज़ार रुपये महीना जमा करते हैं तो आपका सालाना बारह हज़ार रुपये जमा होगा। आपको बारह हज़ार रुपये एक साल में जमा करना होगा। इस तरह से पंद्रह सालों में जो आपका कुल जमा पैसा होगा वह एक लाख अस्सी हज़ार रुपये होगा और पंद्रह से इक्कीस साल के बीच आप कोई इसमें पैसा जमा नहीं करेंगे, लेकिन आपके अमाउंट पर आठ फीसदी का ब्याज जुड़ता रहेगा। अब अगर sukanya samriddhi yojana कैलकुलेटर के हिसाब से इसकी कैलकुलेशन करें तो आपके एक लाख अस्सी हज़ार रुपये के जमा पर आपको तीन लाख अठहत्तर हज़ार चार सौ ग्यारह रुपये का ब्याज मिल जाएगा, जो आपके जमा से कहीं ज़्यादा होगा। ऐसे में मैच्योरिटी पर आपको एक लाख अस्सी हज़ार प्लस तीन लाख अठहत्तर हज़ार चार सौ ग्यारह रुपये और यहाँ पर टोटल पाँच लाख अट्ठावन हज़ार चार सौ ग्यारह रुपये मिलेंगे। जी हाँ साथियों, अगर आप एक हज़ार रुपये महीना से 2023 में जब से ब्याज दर बढ़ी है उस हिसाब से अगर आप पैसा जमा करेंगे तो आपको जो पैसा मिलेगा बाद में वह पाँच लाख अट्ठावन हज़ार चार सौ ग्यारह रुपये मिलेंगे। इस तरह मामूली राशि जमा करके भी आप बेटी के लिए अच्छा खासा अमाउंट जोड़ सकते हैं और उसे बेटी की ज़रूरत के हिसाब से उसकी पढ़ाई और शादी में खर्च कर सकते हैं।
2023 में निवेश करेंगे शुरू तो कब मैच्योर होगी स्कीम। अगर आप sukanya samriddhi yojana में बेटी के नाम से साल 2023 में खाता खुलवाते हैं और पैसा इसमें डालना शुरू करते हैं तो 21 साल के बाद आपको मैच्योरिटी की रकम मिलेगी। ऐसे में यह स्कीम साल 2044 में मैच्योर होगी। बता दें कि sukanya samriddhi yojana में ब्याज की जो समीक्षा की जाती है वह तिमाही के आधार पर होती है, यानी कि इस योजना में हर तिमाही में ब्याज की समीक्षा होती है कि ब्याज घटाना है या बढ़ाना है, यह सरकार तय करती है। इसमें इनकम टैक्स एक्ट के सेक्शन अस्सी सी के तहत टैक्स में भी छूट मिलती है। अधिकतम आप इसमें डेढ़ लाख रुपए पर आप टैक्स छूट में क्लेम कर सकते हैं। तो अगर आप इस स्कीम में 2023 में पैसा लगाना चाहते हैं, 2023 में इसमें एक हज़ार रुपये से अपनी बेटी का खाता खुलवाना चाहते हैं, तो आपको जो आपका खाता मैच्योर होगा और 21 साल में वह आपको पाँच लाख अट्ठावन हज़ार चार सौ ग्यारह रुपये मिलेंगे। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा।